Good morning everyone. We will continue our study today. Students, आज हम लोग भारतीय संविधान के प्रमुख स्रोत एवं संविधान के अनुसूचियों पर चर्चा करेंगे। ये टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, ये टॉपिक आपके competitive लेवल के हैं, ना केवल competitive लेवल के बल्कि आपके academic लेवल के भी हैं। सो स्टूडेंट्स, वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने ज्ञान को बढ़ाएँ। संविधान निर्मात्री सभा ने भारत के लिए जिस संविधान की रचना की वह एक अनूठा संविधान है। क्यों अनूठा है? और इस अनूठेपन का कारण विश्व के अनेक संविधानों के अनेक अच्छे गुणों का सम्मिश्रण है, क्योंकि हमने बहुत जगहों से, बहुत देशों से संविधान के स्रोत को इकट्ठा किया, तब हमने अपने संविधान को अद्वितीय बनाया। सबसे पहले ब्रिटेन का संविधान। ब्रिटेन के संविधान से संसदीय शासन प्रणाली, कानून निर्माण प्रक्रिया, एकल नागरिकता तथा स्पीकर का पद ग्रहण किया गया है। आपसे पूछा जाएगा कि ब्रिटेन के संविधान से आपने क्या-क्या ग्रहण किया, तो आप कह सकते हैं संसदीय शासन प्रणाली, कानून निर्माण प्रक्रिया और एकल नागरिकता तथा स्पीकर का पद। चलिए अमेरिका के संविधान के बारे में जानते हैं। अमेरिका के संविधान से सर्वोच्च न्यायालय, स्वतंत्र न्यायपालिका, उपराष्ट्रपति का पद आदि बातें ग्रहण की गई। तो आप ये जान गए कि अमेरिका के संविधान से क्या-क्या लिया गया। सर्वोच्च न्यायालय, स्वतंत्र न्यायपालिका, उपराष्ट्रपति, इन सभी चीजों को यहाँ से लिया गया, अमेरिका के संविधान से लिया गया। कनाडा तथा आयरलैंड का संविधान, अब हम दोनों देशों के बारे में जानते हैं कि यहाँ से क्या-क्या लिया गया। कनाडा के संविधान से संघीय व्यवस्था तथा आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक तत्व आदि ग्रहण किए गए हैं। ठीक है, अब ऑस्ट्रेलिया का संविधान, अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि नीति निर्देशक तत्व कहाँ से ग्रहण किया गया, तो आप तुरंत कह देंगे कि आयरलैंड के संविधान से ग्रहण किया गया। ऑस्ट्रेलिया का संविधान, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रस्तावना की भाषा तथा समवर्ती सूची व्यवस्था को ग्रहण किया गया। कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। क्या क्या चीज? तो प्रस्तावना की भाषा तथा समवर्ती सूची की व्यवस्था को ग्रहण किया गया। अब हम लोग चलते हैं दक्षिण अफ्रीका का संविधान। दक्षिण अफ्रीका के संविधान से संशोधन की प्रक्रिया को, यानी जितने भी संविधान में जो संशोधन होते हैं वो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिए गए हैं। सोवियत गणराज्य का संविधान, सोवियत गणराज्य के संविधान से मूल कर्तव्यों को ग्रहण किया गया। आप स्टूडेंट्स हमें बताएँ कि अभी मूल कर्तव्य कितने हैं, या हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर इसका उत्तर आप हमें दें कि अभी भारतीय, भारत में जो संविधान में मूल कर्तव्य लाए गए थे वो कितने हैं।
भारतीय अधिनियम 1935, 1935 भारतीय अधिनियम के बारे में आप जानें। भारतीय अधिनियम 1935 से संघ और राज्यों के बीच संवैधानिक संबंध, राष्ट्रपति के संकटकालीन अधिकारों की धाराएँ आदि बातों को ग्रहण किया गया। ओके स्टूडेंट्स, आपने यह जानकारी ले ली कि जो हमारा भारतीय संविधान के स्रोत हैं वो कहाँ-कहाँ से लिए गए हैं और क्या-क्या बातें इसमें आ रही हैं। हम लोग आते हैं अगले टॉपिक पर, संविधान की अनुसूचियां। देखिए, भारतीय संविधान के मूल पाठ में आठ अनुसूचियां थी। यानी जब भारतीय संविधान हमारा बना था उस समय हमारी जो अनुसूचियां थीं वह आठ थीं, लेकिन वर्तमान समय में भारतीय संविधान में बारह अनुसूचियां हैं। लेकिन अब कितनी हैं? बारह हैं। पहले कितनी थी? आठ थी। संविधान की अनुसूचियों का विवरण निम्न प्रकार से है। ठीक है, प्रथम अनुसूची, हम बारह अनुसूची के बारे में जानकारी लेंगे। आप इन बातों को आत्मसात करें, बहुत इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स आपके कंपटीशन के लिए। प्रथम अनुसूची, इसमें भारतीय संघ के घटक राज्यों और संघीय क्षेत्रों का उल्लेख है। यानी प्रथम अनुसूची में आप क्या जानें, जितने भी भारतीय संघ हैं और घटक राज्य हैं और संघीय क्षेत्र हैं, इसका उल्लेख है। द्वितीय अनुसूची, इसमें भारतीय राज व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारी। अब आप पदाधिकारी पूछेंगे कौन-कौन, तो राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति और उपसभापति, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश और भारत के नियंत्रक, महालेखा परीक्षक आदि। तो ये आपके पदाधिकारी हैं। तो पदाधिकारी का किस नियम के बारे में वर्णन किया गया, तो इनका, इन पदाधिकारियों को प्राप्त होने वाले वेतन, भत्ते और पेंशन आदि का उल्लेख आपको द्वितीय अनुसूची में मिलेगी। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं तृतीय अनुसूची में। इसमें विभिन्न पदाधिकारी, पदाधिकारियों, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मंत्री, संसद सदस्य, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों आदि द्वारा पद ग्रहण करने के समय ली जाने वाली शपथ का उल्लेख है। यानी जो पद ग्रहण करते समय जो शपथ लेते हैं, इसका वर्णन तृतीय अनुसूची में। कौन? पदाधिकारी। पदाधिकारी मैंने बताया कि उनकी डिग्निटी, उनका जो टाइटल है वो क्या क्या है।
चतुर्थ अनुसूची, इसमें विभिन्न राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण दिया गया है। यानी जितने भी राज्य हैं और जितने भी संघीय क्षेत्र हैं, राज्यसभा में कितने लोग जा रहे हैं, कितने लोग वहाँ रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसका विवरण किसमें दिया गया है? चतुर्थ अनुसूची में दिया गया। पांचवी अनुसूची, इसमें विभिन्न अनुसूचित जातियों जातियों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उल्लेख है। तो पांचवी अनुसूची भी आप जान गए, जितने भी अनुसूचित जाति हैं, अनुसूचित जनजाति हैं के प्रशासन और नियंत्रण का उल्लेख है। छठी अनुसूची, इसमें असम यानी असोम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान है। देखिए, पांचवी और छठी में अक्सर हम कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है। पांचवी में अनुसूचित जाति और जनजातियों के बारे में वर्णन है और छठी में जितने भी हमारे जो जनजातीय राज्य हैं उसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम जो क्षेत्र आते हैं उसके प्रशासन के बारे में प्रावधान है। अब हम सातवीं अनुसूची के बारे में हम लोग जानते हैं। इसमें संघ सूची निन्यानवे विषय, राज्य सूची 66 विषय और समवर्ती सूची 46 विषय के विषयों का उल्लेख किया गया। देखिए, ये विषय समय समय पर परिवर्तन होते रहते हैं। यानी सातवीं अनुसूची में आपको तीन सूची का वर्णन है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। ठीक है, अब हम लोग आठवीं अनुसूची के बारे में जानकारी लेते हैं। आठवीं अनुसूची, इसमें भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया। पहली मैं एक एक भाषा को पढ़ूंगा। एक नंबर में असमिया, दो नंबर में बंगला, तीन नंबर में गुजराती, पाँच में कन्नड़, छः में कश्मीरी, सात में कोंकणी और सॉरी फिर से मैं एक बार पढ़ देता हूँ। असमिया एक नंबर में, दो नंबर में बंगला, तीन में गुजराती, चार में हिंदी, पाँच में कन्नड़, छः में कश्मीरी, सात में कोंकणी, आठ में मलयालम, नौ में मणिपुरी, दस में मराठी, ग्यारह में नेपाली, बारह में उड़िया और तेरह पंजाबी, चौदह संस्कृत, पंद्रह सिंधी, सोलह तमिल, सत्रह तेलुगु, अठारह उर्दू और उन्नीस बोडो, बीस मैथिली और इक्कीस और बाईस में, इक्कीस में संथाली है और बाईस में डोगरी है। ओके स्टूडेंट्स, आप जान गए कि आठवीं अनुसूची में मैंने इन, इन बाईस भाषाओं के बारे में आपको बता दी। आप इसे पढ़ लेंगे। ओके, इन बाईस भाषाओं को। ओके, नवी अनुसूची, इसके अंतर्गत राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया। राज्य का अधिकार है, मतलब इसमें दिया गया अधिकार राज्य को कि वह कहीं भी, मतलब किसी भी क्षेत्र में संपत्ति अधिग्रहण की, संपत्ति को अधिग्रहण कर सकता है, इसका उल्लेख है। दसवीं अनुसूची, इसमें दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है। ग्यारहवीं अनुसूची, इस अनुसूची के आधार पर पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है। इसे संवैधानिक दर्जा जो मिला तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम और चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत इसे प्रदान किया गया। और अंतिम है बारहवीं अनुसूची, इस अनुसूची के आधार पर शहरी क्षेत्र के स्थानीय स्वशासन संस्थाओं का उल्लेख कर संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। ओके स्टूडेंट्स, आप जान गए संविधान की अनुसूचियां, आप ये भी जान गए संविधान के स्रोत कौन-कौन से हैं। ओके स्टूडेंट्स, यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।